21 मार्च को आप सबने देखा कैसे रात को मुख्य मंत्री अर्विंद के जिवाल जी के घर में घुसके केंदर सरकार की ED उनको गिरफतार करके ले गई और तब से वे ED की हिरासत में हैं कोई साधारन आदवी भी इस तरीके से गिरफतार हो जाए तो उसकी चिंताएं रहती हैं पत्नी का क्या है बच्चों का क्या है कौन वकील किया जाए कैसे बेल दी जाए क्या बहांस हो रही है और हमारे अरविंद केजरिवाल जी ऐसे मुख्यमंत्री हैं ऐसी मिट्टी के बने हैं कि वहां इडी की हिरासत में भी उनको ये लगा हुआ है कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं हिरासत में चला जाओं और पीछे से दिल्ली के लोगों की परिशानिया बढ़ जाएं और एक विशय उनके दिल के हमेशा बड़ा करीब रहा दिल्ली की स्वास्ते विवस्थाएं कि दिल्ली के अस्पतालों में समय पे इलाज मिले गरीब को भी मिले मिडल क्लास को भी मिले मुफ्त इलाज मिले मुफ्त दवा मिले मुफ्त टेस्ट मिले मुझे याद है कि जब मुख्यमंत्री जी बहार थे तो मुझे कहते थे कि तु कब जाएगा अस्पताल कब जाएगा तो मैं बोलों सर कल जाओंगा कौन से हॉस्पिटल जाएगा मैं कुन सर इतने में जाओंगा अचा ठीक है तो मैं कई बार फेस्बुक लाइव और ट्विटर पे लाइव दिखता था कई बार टीवी की तरफ स लाइव दिखता था तो कहते थे अरे तु सीधा ही स्टोर में क्यों चला जाता है तो पहले खिड़की पर जायकर जहां पर दवा मिलती है उस खिड़की पर जायकर वहां पर उन्हें पता नहीं लगना चाहिए कि तुम मंत्री है वहां लोगों का पर्चा ले लेकर पूछ लिखा कर कि कितनी दवाईयां मिल रही हैं कि पहले मिरको आइडिया नहीं था मैं पहले एइमेस के पास जाके पूछता था कि इडियल लिस्ट कितनी है असेंशन्चल ड्रग लिस्ट उसमें कितनी मौजूद हैं कहते नहीं नहीं इनके पढ़तू बाबू मत बना पहले खि से किया और महला क्लिनिक्स के विशे में कई बार लोग डिरेक्ट शिकायत कर देते थे तो पूछते थे कि यह महला क्लिनिक्स यहां पर इसमें तो इतने दिनों से डॉक्तर नहीं है क्यों नहीं है इतने दिनों से है तो अफसर ने क्या कारवाई की तुमने क्या किया एक एक ध्यान रखते थे और पता नहीं किस मिट्टी से बने हैं कि आज हिरासत में हैं तो भी दिल्ली के लोगों के स्वास्त की चिंता है उन्होंने एक डिरेक्शन मुझे भेजी है कि सीम साहब ये जानके बेहत व्यत्यत हैं कि दिल्ली के कई अस्पतालों में और महला क्लीनिकों क के अंदर दाईयां उपलब्द नहीं कुछ अस्पतालों में महला क्लीनिकों के अंदर जो मुफ्त टेस्ट होते हैं जो मुफ्त ब्लड टेस्ट होते हैं और सेंपल्स होते हैं वो उपलब्द नहीं हैं और उन्हें लगता है कि उनके जेल में जाने की वज़े से दिल्ली मे किसी को तकलीफ नहीं होनी चाहिए, वो जील के अंदर हों, बाहर हों, जब भी कोई गरीब आदमी सरकारी अस्पताल में दवाईयां दिने जाए, उसे दवा मिले, और अगर उस गरीब आदमी को दवा नहीं मिलेगी, एक बड़ी साधारण सी बात है दोस्तों की, एक मिडल क आदमी अगर अस्पताल में जाए, दवा ना मिले तो वो खरीच सकता है, मगर दिल्ली के अंदर लाखों ऐसे गरीब परिवार हैं, जो दवाईयों के लिए पूरी तरीके से सरकारी अस्पतालों में आश्रित हैं, और कुछ लोगों की तो दवाईया ऐसी हैं, जो जब तक जिएंगे तब तक उनकी दवा चलेगी, किडनी की जिनको बिमारिया हैं, जब तक जिएंगे तब तक डाइलेसिस होगा, जब तक जिएंगे दवा चलेगी, ब्लड प्रेशर की दवा है, डियविटीज की दवा है, इस तरह की कई ऐसी चीज़े हैं, जिनकी दवा के लिए वो लोग पूरी तरीके से दिल्ली सरकार के हस्पतालों पे महला क्लिनिकों में और हमारे डिस्पेंसरियों में जो मुफ्त दवा मिलती है उस पे आश्रित है और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको लगातार इंटर्वेल्स के बाद टेस्ट कराने की जुरूत पड़ती है और उसके अंदर समस्या आ रही है तो उन्होंने मुझे आदेश दिया है कि इसके उपर जल्द से जल्द उचित कदम उठाए जाए और यह सुनिश्चित किया जाए कि सभी अस्पतालों में महला क्लिनिकों में सारी दवाईयां और सारे टेस्ट मुफ्त मिलें और उनकी उपल प्रता कमना हूँ मैं समझता हूँ कि उनका निर्देश तो हमारे लिए भगवान की आग्या जैसा है और इसके उपर युद्ध स्थर पे मेरा विभाग और मैं मिलके कारवाई करेंगे और मैं अर्विंद केज्रिवाल जी की तरफ से सभी दिल्ली के लोगों को ये आश्वस्त करना चाहता हूँ कि आपका मुख्यमंत्री चाहे जेल में है मगर सोच वो सिर्फ आपके लिए रहा है सिर्फ और सिर्फ जनता के लिए मुख्यमंत्री सोच रहे हैं और उनकी चिं हैं हम सब लोग 24 घंटे काम करेंगे मगर कोई दिक्कत जो है दिल्ली वालों को नहीं होने देंगे ऐसी मुख्यमंत्री जी की इच्छा है और हमारे लिए ये भगवान की आग्या जैसा है